bharat benz इस कंपनी को आज कौन नहीं जानता। bharat benz अपनी ट्रक्स और बसेस के कारण जाना जाता है। हमारे एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था कि Mercedes-Benz और bharat benz में क्या डिफरेंस है, तो चलिए आज हम इसी के बारे में हम जानेंगे। पहली बात, Mercedes-Benz और bharat benz एक ही कंपनी के दो सब ब्रांड्स है, जिसका नाम है डैमलर एजी। डैमलर एजी एक जर्मन बेस्ड कंपनी है जिसके अंडर बहुत सारे सब ब्रांड्स आते हैं, जैसे कि Mercedes Benz, Bharat Benz, Freightliner, Western Star, Fuso, Setra, Thomas Built buses और एथलॉन। इनमें से आपने फ्रेट लाइनर ट्रक्स को जरूर देखा होगा और सेट्रा बसेस तो दुनिया की most comfortable bus manufacture brand में से एक है। फ्यूजो Mercedes-Benz और bharat benz के ट्रक डिजाइन एक जैसे ही है और लगता है सिर्फ लोगों को चेंज कर दिया गया है, गाड़ी वही है। अब जानते हैं कंपनी ने भारत में Mercedes-Benz नाम को यूज क्यों नहीं किया। सोचिए, जहां हमारे भारत देश में Mercedes-Benz की कार की कीमत शुरू होती है 40 लाख से और उसी देश में अगर Mercedes-Benz की ट्रक 15 लाख में मिलने लगी तो क्या होगा? इससे ब्रांड को नुकसान हो सकता है। हमारे मन में Mercedes-Benz इस ब्रांड की इमेज एक कॉस्टली और लग्जरी ब्रांड की है और उसे हम आसानी से मिटा भी नहीं सकते। सोचिए, एक सिग्नल पर मर्सिडीज सी क्लास खड़ी है जिसकी कीमत शुरू होती है 40 लाख से और उसी के बगल में अगर 14 व्हीलर ट्रक खड़ा हो जाता है जिसकी कीमत भी 40 लाख की है और जिस पर Mercedes-Benz का ही ब्रांड नेम लगा हुआ है, तो सोचिए उस कार वाले बंदे को क्या लगेगा कि यार मेरी इतनी कॉस्टली कार की कीमत में अगर इतना बड़ा ट्रक आ सकता है तो मैंने ये गाड़ी क्यों ली। दोस्तों, ये तो बात थी मजाक की, पर रियल लाइफ में इसका बहुत बुरा असर हो सकता है किसी ब्रांड के ऊपर, क्योंकि हर एक ब्रांड की अपनी अपनी एक इमेज होती है मार्केट में और उसको कोई भी ब्रांड खराब नहीं करना चाहता। और कंपनी ने भी ऐसा ही सोचा, क्योंकि इनकी ट्रक्स और बसेस को खरीदने वाले कस्टमर्स भी भारतीय होने वाले थे और इसी के चलते कंपनी ने ब्रांड नेम Mercedes-Benz को bharat benz में कन्वर्ट कर दिया। इसके पीछे भी बहुत सारे कारण हैं। भारत वर्ड ऐड करने से ये हमारे देश के नाम को दर्शाता है और हमारे देश के प्रति एक सद्भावना दर्शाता है। bharat benz ने साल 2011 में इंडिया में अपनी शुरुआत की थी। तमिलनाडु के ओरागाडम में कंपनी ने अपना पहला प्लांट सेटअप किया था और भारत की सड़कों पर राज कर सके ऐसे बेहतरीन ट्रक्स और बसेस का निर्माण किया था। इससे पहले भारत में टाटा, अशोक लेलैंड, महिंद्रा, आयशर जैसे ऑप्शन कस्टमर्स को अवेलेबल थे, पर bharat benz के आने से कस्टमर्स ने फीचर्स के ऊपर ध्यान देना शुरू कर दिया था, जैसे कि air condition cabin, air suspension और बहुत सारे सेफ्टी फंक्शन। पहले के समय में बहुत ही कम ट्रक्स को एयर कंडीशन कैबिन आ पाता था, पर bharat benz ने अपने सारे ट्रक्स, चाहे वो 6 व्हीलर हो या चाहे 14 व्हीलर, सभी ट्रक्स में एसी कैबिन देना शुरू कर दिया था और इसी के चलते इंडियन कमर्शियल व्हीकल मार्केट में एक बदलाव की शुरुआत हुई थी। bharat benz ने ट्रक्स को डिजाइन करते वक्त बहुत सारे ट्रक ड्राइवर्स, ट्रक ऑपरेटर्स से बातचीत की और उनकी ट्रक्स से जुड़ी समस्याओं को अध्ययन किया। इन बातों को ध्यान में रखकर बेहतरीन ट्रक्स बनाए और बहुत ही कम समय में भारत में अपनी एक अलग पहचान बना ली। आज भारत में 10 में से 2 ट्रक्स bharat benz की होते हैं। आखिर में एक कहना चाहूंगा, सिर्फ नाम bharat benz है पर इसमें सारे पार्ट्स Mercedes-Benz के लगे हुए हैं जो इस गाड़ी की क्वालिटी को बढ़ाते हैं।
अप्रैल 2020 से लागू किए गए bs6 नॉर्म को कंप्लाई करते हुए bharat benz ने अपने bs6 मॉडल को लॉन्च कर दिया है। इन गाड़ियों में कंफर्ट और सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए जागतिक दर्जे का केबिन यूज किया गया है और bharat benz के bs6 trucks की वीडियोस हमारे चैनल पर अवेलेबल है, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। उम्मीद करता हूं आपको bharat benz और Mercedes-Benz इन दो ब्रांड्स के बीच का अंतर समझ आ गया होगा। आपको bharat benz की कौन सी ट्रक और बस अच्छी लगती है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। धन्यवाद।